honey यानी कि शहद को बहुत सारे लोग प्रेफर करते हैं शुगर के ऊपर, और ये डेफिनेटली चीनी से अच्छा माना जाता है। मैं आपको बताऊंगा 10 बेनिफिट ऑफ honey, और ये भी बताऊंगा कि कैसे आप समझ सकेंगे ये honey प्योर है या नहीं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम dr. bimal chhajer है। आपको मालूम है heart का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग बिना bypass, बिना angioplasty. आज आपको बताने वाला हूँ, बहुत सारे टॉपिक्स में हम लोग डिस्कस करते रहते हैं, तो आज आपको इसी सिलसिले में बताऊंगा शहद के बारे में। शहद के 10 बेनिफिट क्या-क्या होते हैं और शहद प्योर है कि नहीं है कैसे पता करेंगे। तो 10 बेनिफिट में पहले ये देखते हैं क्या-क्या बेनिफिट होता है। एक तो हमारी honey में जो न्यूट्रिएंट्स होती हैं वो शुगर से बढ़िया होता है, इसलिए कि उसमें बहुत सारे फ्रुक्टोज होता है, माल्टोज होता है, सुक्रोज होता है। जो प्लेन ग्लूकोज होता है वो शुगर में ज़्यादा होता है, तो इसलिए ये जो माल्टोज और फ्रुक्टोज है they can be digested easily और वो शुगर को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करता है। उस हिसाब से ये बहुत अच्छे माने जाते हैं। अगर एक टेबल स्पून honey लेते हैं उसमें 17 ग्राम शुगर होता है, पर वो तरह-तरह के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, इसलिए उसका फ़ायदा होता है। दूसरी है इसमें एंटीऑक्सीडेंट काफ़ी होती है। शुगर में आपको मालूम है चीनी में कोई एंटीऑक्सीडेंट नहीं है, पर honey में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होता है। ये हमारे एजिंग को रोक के रखता है, हमारे heart की बीमारी को भी रिवर्स करने में मदद करता है। डायबिटीज़ के हिसाब से भी अगर देखें तो अगर आप शुगर और शहद को कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली शहद बढ़िया पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ग्लूकोज को बढ़ाता नहीं है। इसमें माल्टोज वगैरह होती है, वो बहुत जल्दी शुगर में कन्वर्ट नहीं होती है, तो वो उतना नहीं बढ़ाता है जितना प्लेन शुगर बनाता है। ब्लड प्रेशर भी कम करने में honey का फ़ायदा होता है, कोलेस्ट्रॉल भी कम करता है, because इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स, और ये देखा जाता है 3 से 5% कोलेस्ट्रॉल को ये कम कर सकता है। honey से ट्राइग्लिसराइड भी उतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती है जितना शुगर से बनता है। आपको मालूम है शुगर ज़्यादा लेंगे तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है, पर honey में उस हिसाब से नहीं बढ़ती है, बढ़ती है पर उस हिसाब से नहीं बढ़ती है। अच्छा, वुंड हीलिंग में honey का बड़ा फ़ायदा है। तो आप अगर कोई को घाव है उसमें आप अगर honey लेते हैं तो वुंड हीलिंग में मदद करता है। ये कफ कोल्ड को रोकने के लिए भी honey बड़ा काम में आता है। गले को जब खराश होती है उसमें भी honey को दिया जाता है। एक और honey का फ़ायदा होता है कि ये वेट लॉस भी करवाता है। अगर कंपेयर टू शुगर करेंगे तो honey में कैलोरीज तो ही है, बट उतना हाई नहीं है जितना शुगर में होता है, तो वो फ़ायदा है शुगर का। और एक बात याद रखिएगा, इसको लेने का जो तरीका है, इसको गर्म पानी में एक चम्मच honey दे के नींबू के साथ लीजिएगा, इसमें बहुत जल्दी इसमें वेट लॉस में फ़ायदा होता है। और ये स्किन में भी फ़ायदा करता है, स्किन को स्मूथ करता है, स्किन की जो ग्लेयर होते हैं उसको बढ़ाती है, तो ये स्किन के लिए भी फ़ायदा है। honey को लेना कैसे चाहिए, आप सिंपल ले सकते हैं, honey को चाट के ले सकते हैं, आप चाय में और या शरबत में कहीं पे भी honey मिला के ले सकते हैं। कोई भी चीज़ आप मिठाई बनाते हैं उसमें honey को इस्तेमाल कर सकते हैं। honey में आपको मालूम है शुगर मिला दिया जाता है, honey का कॉस्ट ज़्यादा है, शुगर का कॉस्ट कम है, तो honey में शुगर अगर मिला दिया जाए तो वो बहुत कमाई होती है। इसलिए लोग हर वक्त डाउटफुल रहते हैं कि honey लें तो प्योर है या नहीं है। तो इसको चेक करने के 2-3 तरीके बता देता हूँ। एक तो honey के संग आप कोई भी माचिस का तिल्ली या कोई ईयरबड में आप honey लगाइए और उसको आग में ले जाके रखिए। अगर खड़ाक से जल जाती है तो honey प्योर है, और अगर इसमें चीनी होगा तो जलेगा नहीं। ये एक पहला है। एक आपको ये बोला जाता है कि honey के अंदर थोड़ा सा पानी डालिए और उसको घुमाते रहिए। अगर इसमें कोई हेक्सागोनल शेप आने लगे तो honey प्योर है, उसमें चीनी कम है और है नहीं। और एक काम कर सकते हैं, जो स्टिकी एक honey को लेके ऐसे ऐसे करिए, honey जब चीनी मिल जाता है तो स्टिकीनेस कम हो जाती है, फिर वो चिपकेगा, वो बहुत देर तक आगे नहीं खींचेगा। पर अगर काफ़ी अच्छा तक खींच रहा है तो आप समझ लीजिए honey करीब करीब प्योर है। ये वाले बहुत सारे लोग करते हैं। और honey का जो स्मेल होता है वो भी अगर आप प्योर honey को एक बार कर लेंगे और चीनी वाले honey को कर लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। उसकी जो खुशबू होती है वो स्पेशल होता है, एक सुगरी खुशबू होती है और ये ट्रांसपेरेंट और शाइनी भी होती है। तो एनीवे आप honey को पहचानिए, प्योर honey लीजिए, चीनी नहीं लीजिए। चीनी और honey में honey इज़ डेफिनेटली बेटर। दोस्तों मेरा नाम dr chhajer है, आपको मालूम है heart का ट्रीटमेंट करते हैं और एज ए हॉबी मैं बहुत सारी हेल्थ के बारे में आपको नॉलेज देता हूँ। जो नेचर वाली चीज़ें हैं उनको बढ़ावा देता हूँ, जो आयुर्वेदा होम्योपैथी है उनको मैं बढ़ावा देता हूँ। मैं बोलता हूँ बॉडी को आप जितनी नेचर वाली चीज़ें दोगे बॉडी उतना अच्छा। नेचर में ही हमारे फैक्ट्री हर्ब्स के लगे हुए हैं, वो हर्ब्स हमारी बॉडी को हील करने के लिए है, तो उनको आप ज़रूर इस्तेमाल करें, नेचुरल चीज़ ज़्यादा यूज़ करें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपको फिर से।